प्रदेश सरकार भले हैं सुबे के सरकारे स्कुलों में भैतर सुवीदा और गुनवत्ता सिक्षा देने का दावा करती हो लेकिन इसके बाद भी प्रदेश सरकार कई स्कुलों में आज भी बच्चे जान जोखी में डाल कर पढ़ाई करने को मजबूर है ऐसी ही एक तस्वीर सहडूल जिले की सामने आई है जहां पर जरजर भवन के बीच बच्चे डरके साय में पढ़ाई करने के लिए मजबूर है छट से उकडी प्लास्टर दिवारों में बड़ी बड़ी दरार और छट से तपकता बरसात का पनी यह तस्वीर है शहडूल जिले के सिरूंचा गाउ के शाष्र के विध्धाले के जहां नैनी हल जरजर भवन के बीच डरके साय में अपना भविश्च बनानी में चुटे हैं दरसल से रोंचा में कहने को तो प्रात्मिक विध्धाले में करीब दस से भी ज्यादा कम रहे हैं लेकर 14 लाग के लागत से बनिया विध्धाले भवन 9 साल में ही खंडर में तबदील हो गया अब ऐसे में बरसाथ के मौसम में यहां कक्षाय संचालत नहीं हो पाती इसलिए चात्रों को मादमिक विध्धाले में संयुक दूरूप से बैट कर पढ़ाई करना पड़ता है आपको जान कर हरानी होगि कि मादमिक विध्धाले काही हाल प्रात्मिक विध्धाले से कम नहीं है यहां कुल 4 गमडे और एक बरामदा है जसमें एक प्राचार कक्ष है वो भी जर्ण शेर श्यर्सिती में है बाकी बची तीन कमरों में से दो कमरे जर जर हैं और ऐसे में एक रूम और बरामदे में कक्षाय संचालित होती है लेकिन बरसाथ के दिनों में इन शात्रों के मुश्किले और बी बढ़ जाती हैं और करीब एक सो पचास शात्र एक ही कमरे में समट कर रह जाते हैं अब ऐसी परिस्ततियों में बच्चे कैसे बैठते होंगे और पढ़ाई कैसे करते होंगे इसका अंदाजा आप सोयम ही लगा सकते हैं अलाकि विध्याले प्रबंदन ने विध्याले मरमत के संबन्द में विभाको कई बार पत्रा चार क्या लेकर दिश्चा में अबे तक कोई सार्थक कदम नहीं उठाए गया मैं मोकेश कुमार कुश्वार है प्रभारी प्रजान आध्यापात माध्मी विध्याले शिरोंजा इसकूल की हमारी जो बिल्डिंग है ये तीनों कमरे जो है छत कमजोर होने कारण पानी यहां चूता है जिसके कारण से उपर की पूरी छपाई गिर गई है और उसमें आए दिन जो है सेमेंट और टुपड़े जो है वो गिरते रहते हमां इसकी कंप्रेंट कहीं आपने की है हां अभी विभागी सूचना जो है हर साल हम लोग फोटो साही जो है कि दिन में इस कार्म से यहीं वच्चा को बठाते हैं वहीं कलेक्टिव वंदला वैदी ने बताया कि जरजर वध्याले की मरहमत के लिए खनीज मत से